नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं बांग्लादेश की। बांग्लादेश यानी कि आज़ादी के समय का पूर्वी पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान यानी कि ओरिजिनल पाकिस्तान। और ओरिजिनल पाकिस्तान के बाद जिन्ना ने उस समय पश्चिमी पाकिस्तान जबरन लिया, यानी कि माउंटबेटन को और देश में उस समय की शासन सत्ता को कन्विंस करके पश्चिमी पाकिस्तान लिया। हालांकि पंजाब के कुछ एरियो में मुस्लिम बाहुल्य था, खैबर पख्तूनख्वा में वो मुस्लिम बाहुल्य था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि पश्चिमी पाकिस्तान मुस्लिम बाहुल्य था। लेकिन जिन्ना ने पश्चिमी पाकिस्तान सिर्फ इसलिए लिया था कि वो चाहता था कि किसी तरह से इस्लामिक कंट्रियों के साथ उसकी कंटिन्यूएशन बन जाए, और ये स्वीकार हो गया। सत्ता पश्चिमी पाकिस्तान में ही बैठी, पूर्वी पाकिस्तान में नहीं बैठी। यानी कि जो ओरिजिनल पाकिस्तान है, जहां से मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, जहां मुस्लिम लीग का हेडक्वार्टर था, जहां से मुस्लिम लीग का आंदोलन चल रहा था, जहां पर डायरेक्ट एक्शन का प्लान बनाया गया और डायरेक्ट एक्शन लिया गया। डायरेक्ट एक्शन के बाद पाकिस्तान विभाजन पर जहां पर आतंक मचा, वो एरिया पूर्वी पाकिस्तान था। हम सबको याद होगा कि गांधी जी उस समय नोवाखाली में बैठ गए थे, बैठ गए थे जहां आंदोलन चल रहा था वहां पर जाकर बैठ गए थे और कहा था कि मेरी लाश पर से पाकिस्तान बनेगा। वो पाकिस्तान जो ओरिजिनल पाकिस्तान था, वो पाकिस्तान जहां से नींव रखी गई, वो पाकिस्तान जहां से सब कुछ हुआ, उसको आज बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। लंबे समय के बाद जब वो बांग्लादेश यानी कि पाकिस्तान बन गया, तो पाकिस्तान के बनने के बाद सत्ता इस्लामाबाद में बैठी और सत्ता ने पूर्वी पाकिस्तान से चुनकर आए वहां के लीडर को स्वीकार करने से मना कर दिया। ये बात है 1970-71 की। 1971-70 में जब शेख मुजीबुर रहमान चुनकर पहुंचे, यानी कि उनको ईस्ट पाकिस्तान का पूरा समर्थन था और वेस्ट पाकिस्तान में भी उनको समर्थन मिल गया था, वो सबसे बड़ी पार्टी थे, सत्ता के लिए बिल्कुल तैयार थे। उनको प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाने से उस समय मना कर दिया गया। ये कहते हुए मना कर दिया गया कि तुम मेन लैंड ऑफ पाकिस्तान से नहीं हो। अब चूंकि तुम मेन लैंड ऑफ पाकिस्तान से नहीं हो, इसलिए अगर कोई प्रधानमंत्री बन सकता है, सत्ता चला सकता है, तो वो मेन लैंड ऑफ पाकिस्तान बन गए। यानी कि 1947 से 1946 से 1970 तक बहुत समय नहीं हुआ था, 25 वर्ष में ही पाकिस्तान यानी कि जो ओरिजिनल पाकिस्तान था वो तो आउटसाइड ऑफ पाकिस्तान हो गया, और जो पाकिस्तान था ही नहीं, जो जबरन लिया गया था, वो मेन लैंड ऑफ पाकिस्तान हो गया था।
मेनलैंड ऑफ पाकिस्तान ने यह कह दिया कि मेनलैंड ऑफ पाकिस्तान से ही सत्ता पर काबिज हो सकता है। आप मंत्रालय ले सकते हैं, आप कुछ काम कर सकते हैं, आपको सत्ता में भागीदारी हो सकती है, लेकिन सत्ता आपको नहीं मिल सकती। शेख मुजीबुर रहमान जो कि उस समय वेस्ट पाकिस्तान से वापस आए और उन्होंने ये आह्वान किया कि अगर हम पाकिस्तान नहीं हैं तो फिर हम पाकिस्तान के साथ क्यों हैं। उन्होंने एक मुक्ति वाहिनी छेड़ी, मुक्ति वाहिनी बनाई और मुक्ति चूंकि समर्थन उनके पास था ईस्ट पाकिस्तान में यानी कि बांग्लादेश में उस समय गजब का उनके साथ समर्थन था और परिणाम ये निकला कि उन्होंने अपने आप को मुक्ति के लिए आंदोलन कर दिया। वो गृह युद्ध पाकिस्तान का 1971 में हुआ। 1971 के गृह युद्ध में पाकिस्तान ने भारत पर हमला कर दिया। उसने ये कहा कि मुक्ति वाहिनी के आंदोलन का सपोर्ट भारत सरकार कर रही है और ये सच है कि जहां ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रहे थे, जहां लाखों की तादाद में पाकिस्तानी सेना वहां एट्रोसिटीज कर रही थी, उस समय अब देखो यहीं से जो अभी मिलने की बात हो रही, जो इंतरिम सरकार इस समय बैठी हुई है, वो इंतरिम सरकार ने पाकिस्तान के राजदूत के साथ सेवरल मीटिंगें करी, कई एक मीटिंगें कर डाली और उन मीटिंगों में तमाम तरह के जो आज के लीडर्स हैं, आपने कल का बयान मैंने बताया था कि कल के बयान में मोहम्मद यूनुस ने शेख हसीना को छोड़ो भारत को भी चेतावनी दे डाली थी और भारत को चेतावनी देते हुए कहा था कि शेख हसीना को अगर आपने रखा है तो रखिए, लेकिन शांत रखिए, ये भारत की जिम्मेदारी है। ये भी कहा था कि भारत के भारत जैसा पड़ोसी है वैसे सभी कंट्रियों के पड़ोसी होते हैं, हमारे भी दूसरे पड़ोसी हैं। और ये ये भी कहा था कि भारत ये सोचना बंद करे कि शेख हसीना के बगैर बांग्लादेश का भला नहीं हो सकता। भारत ये सोचना बंद करे कि शेख हसीना ही भारत बांग्लादेश को सही दिशा दिखा सकती हैं, शेख हसीना से ही वहां की माइनॉरिटी सुरक्षित है, शेख हसीना से ही सेकुलर स्ट्रक्चर रहता है, बाकी तो वहां इस्लाम है, अवामी लीग और जमात इस्लामी सब कुछ इस्लामिक है और शेख हसीना अगर नहीं होगी तो बांग्लादेश अफगानिस्तान बन जाएगा। ये सोच भारत को बदलनी पड़ेगी, ये सोच बदलकर ही भारत के साथ संबंध अच्छे हो सकते हैं। ये वही भाषा जो भारत सरकार पाकिस्तान के साथ बोलती है और लगातार कहती है आतंक और वार्ता साथ साथ नहीं चल सकती, यही बात बांग्लादेश ने दूसरे शब्दों में कही, लेकिन उनका इंटेंशन बहुत गलत था। हालांकि भारत सरकार ने कोई बयान नहीं दिया। भारत सरकार ने केवल लाल किले से प्रधानमंत्री जी ने कहा माइनॉरिटीज को सुरक्षित रखने का काम बांग्लादेश का है और वो कर रहे होंगे, वो करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। बड़े डिप्लोमेटिक तरीके से कहा। उन्होंने ट्वीट किया, वो भी डिप्लोमेटिक तरीके से किया। लेकिन वहां जो इस समय सेंटिमेंट चल रहा है वो अवामी लीग के खिलाफ चल रहा है। अवामी लीग मतलब शेख हसीना के पिता शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा बनाई गई पार्टी और शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा आज़ादी दिलाना। अब उस समय 1971 में बहुत एट्रोसिटीज हुई। अब आप समझने की कोशिश करते हैं आज की वार्ता और शेख हसीना का वहाँ से हटना, शेख हसीना को पद से हटाना और आज की वार्ता वहाँ की लीडरशिप यानी कि मोहम्मद यूनुस की लीडरशिप और वो इस समय वहाँ जो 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 एम्बेसडर हैं पाकिस्तान के, उनके बीच में जो सेवरल दौर की वार्ता चल रही है और उसके बाद बयान आया, उनको समझेंगे तो समझ में आएगा कि इस समय ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान को मिलाने की कवायद शुरू हो गई है। ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान को वो एक करना चाहते हैं और ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान को एक करके पुनः पाकिस्तान करना चाहते हैं। ये बात एम्बेसडर ने वहाँ एक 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 स्टेटमेंट में दी। उन्होंने कहा कि कारगिल युद्ध के बाद, यानी कि कारगिल युद्ध जिस समय चल रहा था भारत भारत और पाकिस्तान के बीच में, कारगिल के समय से ही 1971 के डिस्प्यूटों को, 1971 के वार क्रिमिनल्स को सेटल करने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं और लगातार प्रयास चल रहे हैं। लेकिन पिछले 15 साल में शेख हसीना ने कोई इनिशिएटिव नहीं लिया। शेख हसीना पाकिस्तान के साथ सेटलमेंट करना ही नहीं चाहती थी। शेख हसीना प्रो हिंदुस्तान है और शेख हसीना चूँकि प्रो हिंदुस्तान है इसलिए पाकिस्तान के साथ वो कोई वार्ता ही नहीं करना चाहती थी। हमने बहुत प्रयास किए लेकिन हर बार हम विफल रहे। अब हम नई इंतरिम सरकार के साथ वो वार्ता शुरू कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि 1971 के जो हमारे कन्फ्लिक्ट थे उन कन्फ्लिक्टों को सॉल्व कर लिया जाए। अब कन्फ्लिक्ट क्यों पैदा हुआ और ये जो शेख हसीना को हटाने का चक्कर था वो क्यों हुआ? जिस समय शेख हसीना के पिता यानी कि शेख मुजीबुर रहमान ने वहाँ मुक्ति वाहिनी बनाई, मुक्ति वाहिनी बनाने के बाद जो आंदोलन छेड़ा, उस आंदोलन का विरोध तो पाकिस्तानी आर्मी करेगी करेगी। पाकिस्तानी आर्मी जो विरोध कर रही थी उनके साथ बांग्लादेश के हिस्से से यानी कि ईस्ट पाकिस्तान से कौन खड़ा था? ईस्ट पाकिस्तान से खड़ा था जमात इस्लामी। ईस्ट पाकिस्तान से खड़ी थी जो आज खालिदा जिया के पति की पार्टी यानी कि खालिदा जिया का ग्रुप, जिसको आज बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी कहा जाता है, वो लोग शेख मुजीबुर रहमान के खिलाफ खड़े थे। जमाते इस्लामी सेना के साथ खड़ी थी और ये भी सेना के साथ खड़ी थी, यानी कि ये नेशनलिस्ट पार्टी भी सेना के साथ खड़ी थी। और उधर शेख मुजीबुर रहमान मुक्ति वाहिनी बनाकर उसको आजाद करवाना चाहते थे। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान उनको स्वीकार करने को तैयार नहीं था। वो कह रहा था तुम मेनलैंड से नहीं हो और चूँकि मुख्य भूमि से नहीं हो इसलिए तुम देश चलाने की हैसियत में नहीं हो, तुमको देश की बागडोर नहीं दी जा सकती।
ये भी कहा कि तुम पाकिस्तान से ज्यादा हिंदुस्तान के नजदीक हो, इसलिए तुमको कमान नहीं दी जा सकती। ये सब कुछ वहां पर हुआ। अब जब 1971 में हमारा जम्मू का बॉर्डर खोल दिया, अमृतसर के बॉर्डर से घुस आए पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान के एयरक्राफ्ट, तो भाई जाहिर सी बात थी कि हम उनको गिराएंगे। जाहिर सी बात है कि युद्ध का फ्रंट उन्होंने खोल दिया। उन्होंने ये फ्रंट खोला था, हमने उसका बांग्लादेश का फ्रंट खोल दिया, यानी कि बंगाल का फ्रंट खोल दिया। अब युद्ध तो युद्ध है, और नतीजा ये निकला कि मुक्ति वाहिनी सफल हुई। हमने केवल उनकी उस समय पाकिस्तानी आर्मी के साथ चूंकि हमारी जंग चल रही थी, मुक्ति आर्मी सफल हुई, हमारी आर्मी वहां पर घुसी, नब्बे हजार से ऊपर उनके सैनिकों ने सरेंडर किया और हमने मुक्ति वाहिनी का सपोर्ट कर दिया। मुक्ति वाहिनी ने स्वतंत्र देश बनाया, बांग्लादेश नाम से एक नया देश स्थापित हुआ। भारत सरकार वो सबसे पहला देश था जिसने रिकॉग्निशन दी, क्योंकि इंटरनेशनल भाषा में, इंटरनेशनल लॉ में कोई भी कंट्री स्वतंत्र अस्तित्व तभी रख सकता है जब उसको इंटरनेशनल कम्युनिटी रिकॉग्नाइज करे। इंटरनेशनल कम्युनिटी अगर रिकॉग्नाइज नहीं करती है तो वो क्षेत्र तो हो सकता है, लेकिन उसके साथ संसार के संबंध कैसे स्थापित होंगे। भारत ने जिस समय उसको रिकॉग्निशन दिया तो इसका मतलब है वो सरवाइव कर जाएंगे, इसका मतलब है ईस्ट पाकिस्तान सरवाइव करेगा अगर भारत उसको रिकॉग्नाइज करेगा। रिकॉग्नाइज करने का मतलब डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाएगा। डिप्लोमेटिक रिलेशन का मतलब हो गया कि वहां जो कुछ भी पैदा होगा या वहां आवश्यकताएं होंगी, विश्व से जो भी चाहिए होगा वो भारत के माध्यम से वहां पहुंच सकता है, और जिस विश्व के साथ उनके संबंध बनाने होंगे तो वो भारत के साथ बनाए जा सकते हैं, भारत पूरे विश्व के साथ डील करेगा। नतीजा निकला कि वहां जमाते इस्लामी और ये जो ग्रुप था, मतलब मिलिट्री को तो हमने पकड़ लिया, पकड़ने के बाद शिमला समझौता हुआ, शिमला समझौते में हमने उनके सैनिक छोड़ दिए, हमारे सैनिक कहते हैं आज भी उनके पास हैं, जिंदा होंगे तो आज भी उनके पास हैं, उस पर शिमला समझौते में वार्ता नहीं हुई। लेकिन जो कुछ भी वहां पर हुआ, यानी कि जो कुछ भी बांग्लादेश में हुआ, उसमें वार क्रिमिनल के रूप में जमाते इस्लामी को समझा गया, और ये जो खालिदा जिया की पार्टी है, इनकी पार्टी के लोगों को समझा गया कि भाई ये वार क्रिमिनल हैं। वॉर क्रिमिनल का मतलब पाकिस्तान, जो वेस्ट पाकिस्तान, जो आज का पाकिस्तान जो अपने आप को कहता है वेस्ट पाकिस्तान, जमात इस्लामी और ये खालिदा जिया के लोग, ये लोग वॉर क्रिमिनल के रूप में माने गए। और इनने लंबे समय तक बांग्लादेश बनने के बाद वहां के गार्ड्स, वहां की पुलिस, वहां के सिस्टम, वहां की फोर्सेस, इन सबके खिलाफ एट्रोसिटीज की। जब शेख हसीना सत्ता में बैठी तो उन्होंने वार क्रिमिनल के रूप में उन लोगों को सजा दी जो जमात इस्लामी के थे, जो नेशनलिस्ट पार्टी ऑफ बांग्लादेश के थे, या जिन लोगों ने शेख मुजीबुर रहमान का विरोध किया था।
और शेख मुजीबुर रहमान की हत्या भी बहुत जल्दी ही कर दी गई थी, क्योंकि इनको आक्रोश था कि शेख मुजीबुर रहमान की वजह से बांग्ला पाकिस्तान बटा और हिंदुस्तान को कब्जा करने का जो उनका इंटेंशन था या कब्जा करने की जो उनकी प्लानिंग थी जिसकी वजह से पाकिस्तान बना था, वो 20 वर्ष में ही विफल हो गया, क्योंकि हिंदुस्तान को दारुल इस्लाम बनाना है और यहाँ गजवाए हिंद करना है, ये उनकी प्लानिंग में शामिल था, इसलिए ही पाकिस्तान बना था। पाकिस्तान रिलीजियस आधार पर नहीं बना था। पाकिस्तान अगर रिलीजियस आधार पर बना होता तो हिंदुस्तान में रहने वाले सारे मुसलमान वहां चले जाते, और अगर हिंदुस्तान प्योर रिलीजियस आधार पर हिंदू राष्ट्र होता तो कोई भी मुसलमान यहां ना रहता और सारे हिंदू वहां से आ जाते। इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि पाकिस्तान रिलीजियस आधार पर नहीं बना। पाकिस्तान रिलीजियस आधार पर अगर बना होता तो रिलीजन अगर ग्राउंड होता तो बांग्लादेश अलग ना होता। यानी कि वो एक बड़ी इस्लामिक साजिश के तहत बना जो कि प्योर रिलीजियस नहीं हो पाया, और उसका उद्देश्य सिर्फ हिंदुस्तान पर कब्जा करना था, हिंदुस्तान में इस्लामिक शासन स्थापित करना था, हिंदुस्तान के अंदर गजवा हिंद करना था। वो विफल हो गया। तो उस मानसिकता के लोग बांग्लादेश में अवामी लीग को या मैं कहूं शेख मुजीबुर रहमान को दोषी मानते रहे। अब देखिए, जब जमात इस्लामी के लोग, नेशनलिस्ट या, या मैं कहूं बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी खालिदा जिया और पाकिस्तान, इसके पीछे इंटरनेशनली लोग शांत रहे। इन लोगों ने जो साजिश की तो 10-20 हजार लोग इकट्ठे हुए, उन्होंने शेख हसीना को उखाड़कर फेंक दिया। वो लोग जो वहां पर सत्ता में थे उनमें भी ऐसी विचारधारा के लोग थे जो ये मानते रहे कि पाकिस्तान से बांग्लादेश का अलग होना एक बड़ी घटना है। उन्होंने इस्तीफा दिलवाकर उनको हिंदुस्तान भेज दिया ताकि उनकी नौकरी भी बची रहे। अगर देश बचता है, अगर सरकार बचती है तो उनकी नौकरी भी बची रहे और शेख हसीना बाहर भी हो जाए। शेख हसीना चली गई। मोहम्मद यूनुस तो विदेशों में थे। कौन ऐसा था जो मोहम्मद यूनुस को लेकर आया? किसने मोहम्मद यूनुस को सत्ता संभलाई? किसने शेख हसीना से इस्तीफा लिया? किसने शेख हसीना को बाहर भेजा? ये बहुत सारे प्रश्न मैंने कल भी उठाए थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो स्टेटमेंट आया वो स्टेटमेंट तो बड़ा गलत आया, और गलत क्या आया है उसका एक, एक, एक ट्रेलर आया। सईद अहमद मरूफ, सईद अहमद मरूफ जो कि पाकिस्तान के हाई कमीशन हैं बांग्लादेश के अंदर, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आया कि हम 15 साल से कोशिश कर रहे हैं, जब से शेख हसीना बैठी हैं, हम 15 साल से कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से 1971 का जो वॉर हुआ था उसके जो वॉर क्रिमिनल थे हम उनको सेटल करना चाहते हैं।
इधर नाहिद इस्लाम, नाहिद इस्लाम के बारे में जानेंगे तो और आपको आश्चर्य होगा। नाहिद इस्लाम स्टूडेंट लीडर थे जिन्होंने बांग्लादेश की शेख हसीना को भगाने के लिए वो उनके घरों पर चढ़ गए, ये उनके लीडरशिप उन, उनको नेतृत्व कर रहे थे। नाहिद इस्लाम स्टूडेंट लीडर के नाम से शेख हसीना को देश से बाहर निकालने के लिए लोगों को, जमात इस्लामी वालों को इकट्ठा कर रहे थे और नेशनलिस्ट पार्टी वालों को इकट्ठा कर रहे थे। नाहिद इस्लाम बाद में जब शेख हसीना वहां से चली गई तो Nahid Islam broadcasting and IT minister हो गए, यानी कि शेख हसीना को बचाने भगाने का रिवार्ड मिला इनको। जमात इस्लामी वाले हैं, स्टूडेंटों के नाम से सब कर रहे थे, इनको रिवार्ड मिला मोहम्मद यूनुस की सरकार में। जिसने देश की सत्ता, देश की सॉवरेंटी खतरे में डाली हो, जिसने देश को की की चुनी हुई सरकार को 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 पदच्युत किया हो, उसको रिवार्ड मिलना, इसका मतलब साजिश पुरानी थी। ये डीप स्टेट का काम हो सकता है, ये मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट का काम हो सकता है। लेकिन नाहिद इस्लाम जो कि इस समय ब्रॉडकास्टिंग आईटी मिनिस्टर हैं बांग्लादेश में, नाहिद इस्लाम की मीटिंग हुई किससे? मरूफ से। यानी कि जो मीटिंग सईद अहमद मसूफ पाकिस्तान के हाई कमिश्नर के साथ हुई, और पाकिस्तान का हाई कमीशन इस समय बांग्लादेश में जो सरकार बैठी है उस सरकार के कई मुखियाओं से वार्ता कर रही है, कई लोगों की कई राउंड की वार्ता कर चुकी है। तो जब इस्लाम के ऑफिस से खबर आई, यानी कि इस्लाम के ऑफिस ने बाकायदा बयान दिया, और इस्लाम के ऑफिस ने जो बयान दिया उस बयान में उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ सारे इश्यू सॉल्व करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के साथ मित्रता करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के साथ दो कदम आगे बढ़ना चाहते हैं, हम 1971 में की गई गलती को सुधारना चाहते हैं। ये नाहिद इस्लाम के ऑफिस से स्टेटमेंट आया जो जमात इस्लामी के साथ शेख हसीना के घर में घुसे थे। नाहिद इस्लाम की तरफ से ये बयान आना और साथ में ये कहना कि root of Pakistan and Bangladesh is in 1947। सैंतालीस में जब हिंदुस्तान आजाद हुआ था तो पाकिस्तान का मूवमेंट चलाने वाले हम दोनों ही थे। और ये नाहिद इस्लाम सही कह रहे हैं क्योंकि मूवमेंट पश्चिमी पाकिस्तान में नहीं चल रहा था, मूवमेंट तो बांग्लादेश के हिस्से में ही चल रहा था, ढाका से शुरू हुआ था। ये नाहिद इस्लाम इस बात को सही कह रहे हैं कि ओरिजिनल पाकिस्तान तो ईस्ट पाकिस्तान ही है। ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान को नाहिद इस्लाम के ऑफिस का कहना है कि जो वार्ता चल रही है, जो 15 वर्ष से वार्ता रुकी हुई थी, 1971 की गलतियों को हम सुधारना चाहते हैं। हिंदुस्तान के खिलाफ मूवमेंट चलाकर हम स्वतंत्र हुए थे और हिंदुस्तान के खिलाफ मूवमेंट चलाकर स्वतंत्र होने के बाद हमने 1971 में ऐतिहासिक भूलें की हैं।
उन ऐतिहासिक भूलों को सॉल्व करने की इस समय आवश्यकता है। अवामी लीग यानी कि शेख हसीना इन बातों को सुनने के लिए तैयार नहीं थी। शेख हसीना ये समझने के लिए ही तैयार नहीं थी। क्या समझने के लिए तैयार नहीं थी? इनके शब्दों में तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन इनके अनुसार वो ये समझने को तैयार नहीं थी कि पाकिस्तान यानी कि West Pakistan is a true friend of Bangladesh. Bangladesh का असली अगर कोई मित्र हो सकता है और उसका ही खून है तो वो पाकिस्तान है, जिसने इकहत्तर, जिसने 1947 में हिंदुस्तान के खिलाफ, हिंदुस्तान के खिलाफ मूवमेंट चलाकर आजादी ली थी। आप सोचिए कि इनका विषय क्या है, ये किस तरफ इशारा कर रहे हैं और ये क्या कहना चाहते हैं। मोहम्मद यूनुस ऑलरेडी हिंदुस्तान को एलिगेट कर चुके हैं। शुरू में जब आए थे तभी उन्होंने कह दिया था कि हिंदुस्तान इसके पीछे है। और अभी ना, नाहिद इस्लाम ने जो स्टेटमेंट दे दिया, मरूफ का जो बयान उस समय आ रहा है, मरूफ की जो बैठकें चल रही हैं, पाकिस्तानी सहायता की जो बातें चल रही हैं, ये सब कहीं डीप स्टेट में बता रहा हूं, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान हम, हम सबको मालूम है कि वेस्ट पाकिस्तान को अमेरिका नरेंद्र मोदी जी के आने से पहले तक सपोर्ट कर रहा था, वेस्टर्न कंट्री भी कर रहे थे, और पाकिस्तान का इवन निर्माण ही हुआ था उन, उन, उन विदेशी शक्तियों के इंटरवेंशन से। इंग्लैंड की इसमें विशेष भूमिका थी। अगर उस पर कभी हम बात करेंगे तो हम लोग गिलगित बाल्टिस्तान के हिस्से में और वहां कैसे हमला हुआ, कैसे हम यूएनओ गए, यूएनओ में कैसे हमारी वार्ता हुई, यूएनओ में कैसे सीज फायर हुआ, कैसे जम्मू कश्मीर का हिस्सा उनके कब्जे में गया और दोनों तरफ अंग्रेजी सेनाएं कैसे बैठी हुई थी, दोनों तरफ से अंग्रेजी सेनाएं क्यों लड़ रही थी, हमारे यहाँ भी और उनके यहाँ भी, ये बहुत सारे विषय। कुल मिलाकर इतनी बात है कि उस समय वेस्टर्न कंट्रीज का इंटरेस्ट, कल मैंने अपने लेक्चर में बताया था कि रूजवेल्ट और चर्चिल की क्या चिट्ठियों के आदान प्रदान हुए, वो आदान प्रदान और ये घटना, ये सब मिलकर बता रही है कि हिंदुस्तान से पाकिस्तान इसलिए आजाद करवाया गया था कि हिंदुस्तान को डिस्टर्ब किया जा सके। वो शक्तियां आज भी एक्टिव हैं और जो बांग्लादेश के अंदर हुआ शेख हसीना के साथ, वो उन्हीं शक्तियों का काम था। और आज मुझे लगता है कि उन शक्तियों ने सत्ता हथियाने के बाद टुवर्ड्स पाकिस्तान चलना शुरू कर दिया है। मोहम्मद यूनुस के कल के बयान और नाहिद इस्लाम के आज के ऑफिस के आज के बयान और मसूफ मरूफ के, अ, ब-, बयान, इन सबको अगर मिलाकर देखेंगे तो एक नई खिचड़ी पक रही है बांग्लादेश के अंदर, जिसको भारत सरकार संज्ञान में निश्चित रूप से लिए होगी और अब इसका विशेष परिणाम निकल सकता है। भारत सरकार को एक्टिव होना होगा और तभी इसका परिणाम निकलेगा, नहीं तो दारुल इस्लाम बनाने के लिए ये सब प्रयास चल रहे हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।